नेपाल सरिकाले आरोहन का लागी 414 ओटा हिमाल को अनुमती खुल्ला गरेको छा। जसमा 5 करोड बरावर्क रोयल्टी संकलन गरेको परिटन विभाग को तत्यांक छा। 1668 रुपया संकलन गरेको छा। एससे गता बर्षको बसंत रितुमा एकसे एकती स्टोलीले हिमाल आरोहन करेका शन। जसमा 733 जना पोरुस र 213 जना मैला रहेका शन। पोरुसम कोई साबले रहे एती बिला स्प्रिंग सीजन मा चाही विशेशकरी फोकस सघर मा था हिमाल आरोहन को लागी फोकस गरने अवस्ता देखींचा। त्यो संग्संगे कंचन जन्गा वायो हैना तेस पचाडी मनासलू मा अलिकती थोरे हुँँचा। और केई संख्या मा चाही दवलागीरी हिमाल यो खालको हिमाल आरोहन गरने एती बिला चाही समाय हो। अलिकती बिलागीरी हिमाल मा परिवर्तन भईराने मुक्के देखींचा। चुनावती कुरूप मा रहे काशा। अरको तर्फ पदमार्ग तथा आधर सिबे सम्मा खाद्यन धुआनी लगाईत का समसे हरू एथावत रहे काशन। निर्माण गरने गरी निर्माण गरना लाई कसे हिले कुने संस्ता लाई जिमेवारी दिने गरी को अबस्ता चा। अईले ने पनी हमरो खुम्बु छेत्रमा चाई सगरमा था आधर सिबेर सम्मा एलिकूप्टर मारफ डुआनी चाई न गरने गरी को निर्माण बखाराई यादे पी हमी तियो छलफल गर्र समादान गरने क्रम मा चाऊं। जब यू पर देना तब नेपाल का हिमाल हरु चाई प्रमसा काला पार बनने नहीं भाई। गरने विभाक को योजना आशा। इसते विदेसबाट आरोन गरन आउने लाई सम्मान गरने रा आउने मेद दिखी सगरमाथा आरोई हरु लाई बैस्र प्रमाण पत्र बित्रन गरने कारे विदी विभागले स्विक्रित करेको चा। एद दपी जलबाई परिवर्तन ले केही हीम स्रिंखला हरु लाई कालो पहाड मा परिनत भईरे का अवस्ताले पनी गमिर्ता का स्षाथ लिनो पर्ने हुंचा। माउटन टिवेस्टी का लागी क्यामरामा निखिल कपाली को स्षाथ मा विद्यतामं को रिपोर्ट।